हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल crackover में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको जो Radiator का जो लाइन होता है, जिसको हम लोग पूरा कूलिंग सिस्टम, जो गाड़ी का जो इंजन होता है उसको कूल करता है, उसमें जितने sensor लगे हुए हैं उन सभी के बारे में मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कि temperature sensor और टेम्परेचर switch और radiator fan switch, ये तीनों कहाँ लगे होते हैं, क्या है वर्किंग है और कब ये वर्क करते हैं और इनका ख़राब होने से क्या-क्या फॉल्ट आता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका एयर फिल्टर का बॉक्स होता है, मैंने उसको हटा दिया है। और आप जैसा कि देख सकते हैं, ये जो आपका sensor है, ये ब्राउन वाला, ये जो ब्राउन वाला sensor है, ये आपका radiator fan switch है। ये आपका Radiator को चालू करने में वर्क करता है। जो आपका, जो आपका जो लेटेस्ट गाड़ी है, जो डीआई पुराना मॉडल में भी लगा हुआ है, इसका यहाँ पे पोजीशन होता है। और एक आपका जो Radiator है ना, ये देखिए, जो आपका Radiator है, ये देखिए, जो ये जो Radiator का बॉडी आपको दिख रहा है, ये यहाँ पे ये कनेक्टेड रहता है ना, यहाँ पे आपका Radiator का बॉडी में कनेक्टेड रहता है। मैं आपको फ़ोटो भी दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्टेड रहता है। ये, ये भी radiator fan switch है। इसका क्या काम है, जब आपका कूलेंट ज़्यादा गर्म हो जाता है तो ये ऑटोमेटिकली Radiator को चालू करेगा, radiator fan को, ठीक है। और अगर ये sensor ख़राब हो गया तो Radiator आपका टाइमिंगली नहीं चलेगा या फिर आपका Radiator चलेगा ही नहीं। तो इसको मैंने चेक करने का तरीका बताया हुआ है कि कैसे इसको चेक करना है, उसका मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ उस वीडियो को, तो आप उसको जाके देख सकते हैं। उसमें मैंने पूरा Radiator को बताया कि कैसे Radiator direct करना है और Radiator को कैसे चेक करना है कि आपका radiator fan का ये sensor ख़राब है या आपका radiator fan ख़राब है। तो ये जो आपका है, इस sensor का वर्क क्या है कि ये क्या काम करता है कि आपका radiator fan को चालू करता है। दूसरी बात, आप इस sensor को देख सकते हैं, सेम एल्बो में लगा हुआ है, देख सकते हैं, एक ही एल्बो में लगा हुआ है, ये दोनों sensor एक ही एल्बो में लगा हुआ है, देख सकते हैं। तो ये जो sensor है इसमें सिंगल वायर है, ये sensor सिंगल वायर sensor रहता है। ये आपका sensor जो आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, जो आपका डैशबोर्ड में लगा हुआ है, जो sensor आपका जो डैशबोर्ड में लगा हुआ है, जहाँ पे आपको कांटा दिखाता है कि इंजन में कितना टेम्परेचर है अंदर से ही, जहाँ पे स्पीडोमीटर है, ये उसका sensor है। आप इसको निकाल देंगे तो अंदर का जो मीटर है वो बंद हो जाएगा। ये सिर्फ अंदर का जो मीटर है उसको रीडिंग भेजता है, इसका और कुछ काम नहीं है। ये सिर्फ आपको अंदर में डिस्प्ले के लिए sensor, ये डिस्प्ले sensor है कि अं-, कितना टेम्परेचर वो आपको अंदर में दिखाता है। और ये जो आपका है ये sensor, इसको Radiator fan switch बोलते हैं, रेडिएटर को चालू करने के लिए। और ये दोनों sensor देखिए, आपका बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम आ रहा था कि जो radiator fan है वो सही से चल नहीं रहा है, टाइमिंगली नहीं चल रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा, अगर आपकी गाड़ी में ये देख सकते हैं, ये आपका एल्बो है, ये thermostat एल्बो है ना, जो प्लास्टिक का आपको दिख रहा है ये thermostat एल्बो है। इसी के अंदर में आपका thermostat यहाँ पे लगा हुआ है अंदर में। मैं उसका अभी क्लीनिंग का पूरा एक radiator का क्लीनिंग का वीडियो डालने वाला हूँ, उसमें आपको बताऊँगा कि thermostat को कैसे क्लीन, वो तो मतलब thermostat को कैसे चेंज करना है, आपको कूलेंट कैसे प्रॉपरली चेंज करना है और क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। तो अगर आपकी गाड़ी में thermostat नहीं है ना, तो ये जो radiator fan switch है ये सही से वर्क नहीं करेगा। यहाँ पे जो radiator का switch लगा हुआ है सेम ऐसा ही रहता है। मैं आपको उसका फ़ोटो दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं। तो अगर thermostat नहीं है ना तो radiator fan switch सही से वर्क नहीं करता है, तो आपका radiator fan चलेगा नहीं, अपना मन मर्जी से चलेगा thermostat नहीं है तो। और मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूँ कि thermostat गाड़ी में क्यों रहना चाहिए और कब हमको रिमूव करना चाहिए। जैसे बहुत लोग बोलते हैं कि भैया thermostat हम निकाल दिए हैं तो गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, तो क्यों नहीं निकालना चाहिए, कब निकालना चाहिए। और ऐसे तो देखिए 99% में केसेस में हमको thermostat valve नहीं निकालना चाहिए, उसका एक स्पेसिफिक रीज़न है, वो मैं आपको बताऊंगा प्रॉपर। बट ये जो आपका जो radiator वाला में था ना, यही दो sensor होता है और यहाँ पे नहीं लगा होता है। ये जो radiator fan switch है, अगर यहाँ नहीं लगा है तो radiator में लगा होगा। यहाँ पे अगर ये switch लगा है तो इसका क्या एडवांटेज है, नीचे लगा है तो क्या एडवांटेज है, मैं आपको बताता हूँ। ये यहाँ लगा है तो ये पहले टेम्परेचर सेंस करेगा कि कूलेंट का भैया यहाँ यहीं पे टेम्परेचर ज़्यादा है, अभी thermostat मान लीजिए नहीं खुला है, यहीं पे ये टेम्परेचर सेंस कर लिया, पहले ही radiator को चालू कर दिया, तो जो radiator में आपका पहले से कूलेंट है वो थोड़ा सा और ठंडा हो गया। तो क्या हुआ, जब thermostat खुला, यहाँ से radiator में पूरा जो गर्म जो कूलेंट है वो इधर आया, नीचे गया, तो उधर से आपका कूलेंट वापस इंजन में घुसता है, तो क्या है, ठंडा कूलेंट घुसता है आपका इंजन में, ठीक है। और यहाँ से गर्म आया तो ये फिर यहाँ बंद होगा, फिर ये ठंडा होगा। और इसका यही रीज़न है, यहाँ लगाने का ये रीज़न है। इसका क्या डिसएडवांटेज होता है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए अगर आपका thermostat valve ख़राब हो गया है और ये यहाँ से सेंस कर लिया कि भैया यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, यहाँ से thermostat valve नहीं खुला, ये यहीं से पहले ही कूलेंट ठंडा कर दिया है, तो क्या होगा, thermostat नहीं खुला, उधर से कूलेंट जाने का पूरा कोशिश कर रहा है, इधर से कूलेंट नहीं निकल रहा है, तो क्या होगा, गाड़ी ओवर हीट होगी। टेम्परेचर का जो sensor है ना वो कभी कभार रेयरली ज़्यादा दिखाएगा, कम दिखाएगा, ज़्यादा दिखाएगा, ऐसा प्रॉब्लम आता है अगर thermostat valve ख़राब हो गया तो। और मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपका जो थर जो टेम्परेचर switch है वो वो अगर यहाँ पे लगा हुआ है, देखिए यहाँ पे लगा होता है जो टेम्परेचर switch है ना, इंडिका में पुराना पुराना डीआई मॉडल में भी कभी कभी कहीं कहीं है, यहाँ पे दिया है, और जो किसी किसी मॉडल में ऊपर में दिया है। तो अगर यहाँ पे लगा है तो इसका क्या एडवांटेज है, मान लीजिए आपका thermostat खुला तो यहाँ पे कूलेंट आया तब ये Radiator को चालू किया, तो क्या होता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, टेम्परेचर कूलेंट का कोई डिफरेंस ज़्यादा होता नहीं है। तो यहाँ पे sensor किया तब ये चालू करेगा, बस इसका यही ये है चीज़ डिफरेंस की। यहाँ पे जब ये टेम्परेचर आया तब ये Radiator को चालू किया, और यहाँ पे क्या है, ये पहले ही Radiator को चालू करने की कोशिश करता है मैक्सिमम टाइम। जब आपका पहले सेंस किया, radiator fan चालू हुआ, कूलेंट इधर आया, कूलेंट ठंडा हुआ, उस साइड से ठंडा कूलेंट घुसा, ये बंद हो गया thermostat. तो वो आपका Radiator में था, यही दो sensor है मेनली, नीचे लगा होता है किसी किसी मॉडल में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा।
और एक बात ये, ये आप लोगों के लिए मैंने एक नया फेसबुक पे पेज क्रिएट किया है, तो उस पेज को आप जाके लाइक करिए, तो मैं उसमें हमेशा लेटेस्ट अपडेट डालता रहूँगा और उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you once again for watching my video. जय हिंद, जय भारत।